स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल पर। तो आज क्लास 12 के भौतिक विज्ञान अभ्यास दो, अभ्यास का नाम है स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता के अभ्यास प्रश्नों के बारे में अध्ययन करेंगे। तो पिछले भाग में प्रश्न नंबर एक से लेकर के प्रश्न नंबर सात तक के सभी प्रश्नों को हल करके वीडियो अपलोड कर दिया गया है। यदि उस भाग का वीडियो आप नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में आल वीडियो है, वहां से जाकर के वीडियो को देख सकते हैं। इस भाग में प्रश्न नंबर आठ से लेकर के आगे के सभी प्रश्नों को हल करके बताया जाएगा। आप सभी विद्यार्थी एक एक क्वेश्चन को अपने कॉपी में नोट करते चलिएगा। तो प्रश्न नंबर आठ क्या है? तो प्रश्न नंबर आठ है, पट्टिकाओं के बीच वायु वाले एक समांतर पट्टिका संधारित की प्रत्येक पट्टिका का क्षेत्रफल छः गुणे दस के पावर माइनस तीन मीटर का स्क्वायर तथा उनके बीच की दूरी तीन एम एम है। संधारित की धारिता को प्रकलित कीजिए। यदि इस संधारित को 100 वोल्ट के संभरण से जोड़ दिया जाए तो संधारित के प्रत्येक पट्टिका पर कितना आवेश होगा? तो इस प्रश्न में दो प्रश्न की दो इसमें प्रश्न गणना करना है, धारिता का और किसका, आवेश का गणना करना है। तो यहाँ एक एक क्वेश्चन में जो मान दिया गया है आप सभी विद्यार्थी से अपने कॉपी में क्या कीजिएगा, नोट करते चलिएगा। तो अब यहाँ लिखेंगे हल। हल में क्या है, क्वेश्चन में क्या दिया गया है, क्षेत्रफल। क्षेत्रफल किससे प्रदर्शित करते हैं, तो ए से। ए बराबर क्या है, छः गुणे दस के पावर माइनस तीन मीटर का स्क्वायर। यह जो है मान किसका है, यह क्षेत्रफल का मान है। उनके बीच की दूरी, दूरी किससे दिखाते हैं, तो डी से। डी बराबर कितना है, तो तीन एम एम मतलब तीन मिलीमीटर इसको बोला जाएगा। मिली में कितना पावर होता है, तो तीन गुणे दस के पावर माइनस तीन होता है। और यहाँ क्या बन गया, मीटर हो गया। याद रखिएगा जब मीमी में, मीमी में दिया रहेगा क्वेश्चन को तो इसको मीटर में बदल लिया जाता है। संधारित की धारिता परिकलित कीजिए, मतलब C बराबर जो है प्रश्नवाचक कर लेंगे। C का मान इसमें पूछा जा रहा है।
उसके बाद से दिया गया है संधारित को 100 वोल्ट, 100 वोल्ट मतलब भी, भी बराबर क्या है 100 वोल्ट। 100 वोल्ट से संभरण, संभरण मतलब सप्लाई कहा जाता है, सप्लाई से जोड़ दिया जाता है तो पट्टिका पर कितना आवेश, आवेश का मतलब क्यू, क्यू बराबर प्रश्नवाचक। इसमें कितने प्रश्न पूछा गया है, तो इसमें दो प्रश्न पूछा गया है। पहला जो है धारिता की गणना करना है और दूसरा जो है आवेश की गणना करना है। तो अब यहाँ पे जो है धारिता का सूत्र क्या होता है, तो समांतर पट संधारित में धारिता का सूत्र होता है सी बराबर होता है एप्सिलॉन जीरो ए बटा डी होता है। यह किसका सूत्र है, तो धारिता का सूत्र है। अब इस सूत्र में मान को रखेंगे, एप्सिलॉन जीरो का मान, ए का मान और डी का मान रख करके इसको सॉल्व कर लेंगे। तो सी बराबर हो गया एप्सिलॉन जीरो का मान आप लोग को याद होगा आठ दशमलव आठ पाँच गुणे दस के पावर माइनस बारह होता है। क्षेत्रफल का मान कितना दिया गया है, तो क्षेत्रफल का मान जो है छः गुणे दस के पावर माइनस तीन दिया गया है, बटा हो जाएगा। और डी का मान जो है दूरी, दूरी का मान क्या है, तो तीन गुणे दस के पावर माइनस तीन दिया गया है। यह जो है एप्सिलॉन जीरो का मान और यह क्षेत्रफल का मान और यह जो है दूरी का मान है। अब मान रखने के बाद से दस के पावर तीन से दस के पावर तीन को काट देंगे, तीन दूना छः, दो बार में गया। अब क्या बचेगा यहाँ पर, तो सी बराबर नोट कर लेंगे आठ दशमलव आठ पाँच गुणे दस के पावर, दस के पावर क्या है माइनस जो है बारह गुणे, और यहाँ क्या बचा है दो बचा है। अब दो से जब इसमें गुणा करेंगे तो सी बराबर हो जाएगा सत्रह दशमलव सात गुणे दस के पावर माइनस बारह। अब यह बारह जो है और इसका मात्रक क्या हो जाएगा, तो फैरड होगा, क्योंकि धारिता का मात्रक क्या होता है, फैरड होता है। अगर इस बारह घात को हटा दें तो क्या बन जाएगा, सी बराबर सत्रह दशमलव सात, अब हो जाएगा पिको फैरड। पिको मतलब दस के पावर माइनस बारह, माने एक पिको फैरड में कितना फैरड होता है, तो दस के पावर माइनस बारह फैरड होता है। तो दस के पावर जब माइनस बारह को हटा देंगे तो क्या लिखेंगे, पिको फैरड हो जाएगा। तो लगभग कितना आ गया, तो सत्रह दशमलव सात को लगभग लिख सकते हैं अठारह पिको फैरड। तो पहला क्वेश्चन जो है हल हो गया। तो सी का मान कितना गया, अठारह पिको फैरड आ गया। अब इसमें आवेश की गणना करना है, तो आवेश का सूत्र क्या होता है, तो आवेश Q बराबर सूत्र होता है सी भी होता है। याद रखिएगा आवेश Q बराबर क्या होता है, सी भी होता है। तो अब यहाँ मान रखेंगे Q बराबर हो गया C का मान, यह वाला मान रखेंगे सत्रह दशमलव सात गुणे दस के पावर माइनस बारह, यह जो मान निकला है सत्रह दशमलव सात गुणे दस के पावर माइनस बारह है। और यहाँ भी का मान जो है सौ वोल्ट है। कितना वोल्ट है, सौ वोल्ट क्वेश्चन में दिया गया था।
अब अगला लाइन लिखेंगे Q बराबर लिख देंगे। अब यहाँ पर क्या होगा, सत्रह दशमलव सात गुणे दस के पावर माइनस बारह और दस के पावर यहाँ दो लिख लेंगे। दस के पावर दो का मतलब होता है सौ, दस का वर्ग क्या है, सौ होता है। अब दो घात में से जब बारह घात को घटा देंगे तो क्या आ जाएगा, सत्रह दशमलव सात गुणे दस के पावर माइनस दस हो जाएगा। तो अब यहाँ पर जो इसका मात्रक क्या होता है, तो इसका मात्रक जो है कूलाम होता है। अ, अगला लाइन लिख सकते हैं Q बराबर लिख सकते हैं कि अगर एक स्थान दशमलव आगे घुसुक जाए, इधर आ जाए तो क्या होगा, एक दशमलव सात सात गुणे दस के पावर माइनस जो है क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा और यहाँ लिखेंगे कूलाम। तो लगभग इसे क्या लिख सकते हैं, तो लगभग लिख सकते हैं Q बराबर लिख सकते हैं लगभग एक दशमलव सात सात है तो लगभग लिख सकते हैं एक दशमलव आठ गुणे दस के पावर माइनस नौ कूलाम लिखा जा सकता है। तो आवेश का भी गणना हो गया और इसके ऊपर जो है हम किसके गणना किए थे, धारिता की गणना किए थे। तो दोनों क्वेश्चन जो है इसमें सॉल्व हो गया। तो प्रश्न नंबर आठ आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अब सीखेंगे प्रश्न नंबर नौ। तो प्रश्न नंबर नौ है अभ्यास दो दशमलव आठ, मतलब दो दशमलव आठ मतलब आठवां क्वेश्चन जो हम लोग अभी पढ़े हैं इसका इसमें प्रयोग करना पड़ेगा। जो अभी आठवां नंबर का प्रश्न में जो भी मान देखे हैं इस मान को इसमें प्रयोग करेंगे। तो दो दशमलव आठ में दिए गए संधारित्र की पट्टिकाओं के बीच की बीच यदि तीन यम यम मोटी अभ्रक के एक सीट पत्थर पारावैद्युतांक छः, मतलब पारावैद्युतांक का मान इसमें क्या है, छः रख दी जाती हैं, तो स्पष्ट कीजिए क्या होगा जब विभव वोल्टेज संभरण जुड़ा ही रहेगा और दूसरा जो है संभरण को हटा लिया जाएगा। मतलब संभरण मतलब सप्लाई, सप्लाई से जुड़ा रहेगा और यहाँ से सप्लाई से क्या किया जाएगा, हटा लिया जाएगा। तो इसमें दो क्वेश्चन दिया गया है इस क्वेश्चन में भी। तो अब यहाँ लिखेंगे हल, और हल लिखने के बाद से क्वेश्चन जो है प्रश्न नंबर आठ में जो मान दिया गया था यही मान इसमें भी प्रयोग करना है। तो प्रश्न नंबर आठ में आप सभी विद्यार्थी देख लीजिए प्रश्न नंबर आठ में क्या-क्या मान दिया गया था। तो प्रश्न नंबर आठ में जो है वोल्टेज दिया है, क्षेत्रफल दिया है, दूरी दिया गया है और आवेश जो आया है कितना आया था, तो आवेश जो है एक दशमलव आठ गुणे दस के पावर माइनस नौ आया था। धारिता कितना आया था, अठारह फैराड आया था। तो इस क्वेश्चन को जितने भी मान इसमें प्रश्न नंबर आठ में दिया गया है सब प्रयोग किस में करेंगे, प्रश्न नंबर नौ में प्रयोग करेंगे। तो यहाँ सबसे पहले लिखेंगे यहाँ भी, भी का मान कितना दिया गया था प्रश्न नंबर आठ में, दो सौ वोल्ट दिया गया था।
200 वोल्ट हो गया। क्षेत्रफल कितना दिया गया था, तो क्षेत्रफल जो है छः गुणे दस के पावर जो है माइनस तीन मीटर का स्क्वायर दिया गया है क्वेश्चन में। और उसके बाद से आवेश का मान क्या था, तो आवेश का मान जो है Q बराबर जो है एक दशमलव आठ गुणे दस के पावर क्या था, माइनस जो है नौ कूलाम था। यह मान हो गया, Q का मान हो गया। और उसके बाद से मान दिया गया धारिता। अब धारिता का मान इसमें सी जीरो लिखेंगे क्योंकि पारा वैद्युतांक है, तो पारा वैद्युतांक इसमें रखा गया है, तो सी जीरो का मान क्या था, अट्ठारह पिको फैरड हो जाएगा। तो इतना मान जो है प्रश्न नंबर आठ के सहायता से यहाँ नोट किया गया। अब यहाँ पर देखेंगे इस क्वेश्चन में पारा वैद्युतांक कितना है, तो पारा वैद्युतांक छः है। तो पारा वैद्युतांक को किससे प्रदर्शित करते हैं, तो के से प्रदर्शित करते हैं, के बराबर छः हो गया। तो अब यहाँ पर स्पष्ट कीजिए, जब विभव संभरण जुड़ा ही रहेगा और संभरण को क्या किया जाएगा, हटा लिया जाएगा। तो यहाँ जब क्वेश्चन को हल करने से पहले पहले धारिता की गणना कर लेंगे और धारिता का जब गणना हो जाएगा तो उसके बाद से जो है प्रश्न नंबर एक और प्रश्न नंबर दो को हल किया जाएगा। तो यहाँ पारा वैद्युतांक क्वेश्चन में दिया गया है, तो इसमें सूत्र होता है के बराबर, आप सभी विद्यार्थी पढ़े होंगे, सी बटा क्या होता है, सी जीरो होता है। यह सूत्र आप लोग पढ़े होंगे, पारा वैद्युतांक बराबर होता है सी बटा क्या होता है, सी जीरो, अभ्यास में बताया जा चुका है। अब के का मान जो है, के बराबर क्या है, तो छः हो जाएगा, बराबर हो जाएगा सी, सी का मान जो है हमें मालूम नहीं है, बटा सी जीरो का मान अट्ठारह है, अट्ठारह पिको है, इसमें गुणा कर लेंगे तो अट्ठारह में जब छः का गुणा करेंगे तो अट्ठारह में छः का गुणा कर लेंगे तो एक सौ आठ पिको फैरड हो जाएगा। तो इसमें जो धारिता हुआ एक सौ आठ जो है पिको फैरड जो है धारिता इसमें है। अब इसको जो है हम लोग बदल सकते हैं, पी सी बराबर लिख सकते हैं एक सौ आठ गुणे दस के पावर माइनस बारह फैरड लिखा जा सकता है, क्योंकि पिको में कितना घात होता है तो दस के पावर जो है माइनस बारह घात होता है। तो यहाँ नोट कर लीजिए। अब उसके बाद से अब यहाँ पहला क्वेश्चन को हल किया जाएगा। तो पहला क्वेश्चन क्या है कि विभव जो है संभरण से जुड़ा, मतलब संभरण से मतलब सप्लाई से जुड़ा है, तो इसमें क्या नियत होता है, अब यहाँ पे लिख लेंगे। अब यहाँ लिखेंगे विभव, विभव संभरण, संभरण मतलब सप्लाई, सम विभव संभरण जुड़ा हो, संभरण से क्या हो, जुड़ा हुआ है, हुआ है, अतः अतः संधारित्र का संधारित्र का विभवांतर, संधारित्र का विभवांतर नियत होता है। क्या होता है? नियत होता है, नियत होता है। तो जब यहाँ नोट कर लीजिएगा पहला क्वेश्चन में, और जब विभव जो है संभरण से जुड़ा हो तो संधारित्र का विभवांतर क्या होता है? नियत होता है। मतलब विभवांतर जितना है, क्या था विभवांतर? 100 वोल्ट था, तो 100 वोल्ट ही प्रयोग करेंगे, तो 100 वोल्ट हो गया। और यहाँ आवेश की गणना करना है, क्योंकि इसमें आवेश का गणना करना है, क्योंकि इसमें आवेश नहीं दिया गया है, तो इसमें आवेश पहले निकाल लिया जाए। तो आवेश Q बराबर होता है C V होता है, तो Q बराबर हो गया, C का मान जो है कितना निकला है, तो 108 गुणे दस के पावर माइनस बारह है, और V का मान जो है 100 है, तो 100 हो गया। अब अगला लाइन लिखेंगे Q बराबर, अब यहाँ लिख सकते हैं 108 गुणे दस के पावर माइनस बारह गुणे दस के पावर दो, दो घात में से बारह घात को घटा देंगे तो क्या हो जाएगा, 108 गुणे दस के पावर माइनस दस कूलाम। यह जो मान निकल गया आवेश का मान इसमें निकल गया। सप्लाई में से जुड़ा हो तो इसका आवेश का मान कितना हो गया, 108 गुणे दस के पावर माइनस दस कूलाम। तो यहाँ अब लिख देंगे इस स्थिति में, इस स्थिति में क्या क्या मान निकला है, तो इस स्थिति में V का मान क्या है, तो V बराबर जो है 100 वोल्ट है। V का मान क्या है, तो 100 वोल्ट है। हम यहाँ लिख लेंगे V बराबर 100 वोल्ट, और पहला मान 100 हो गया, V बराबर 100 वोल्ट हो गया। और C बराबर जो है, इसमें C बराबर क्या प्रयोग किए थे, तो C बराबर प्रयोग किए थे 108 पिको फैरड। और आवेश जो निकला है Q बराबर तो 108 गुणे दस के पावर माइनस दस कूलाम। तो इसे जो है मानक रूप में भी लिख सकते हैं कि एक दशमलव जीरो आठ गुणे दस के पावर माइनस आठ लिखा जा सकता है। तो यहाँ दो स्थान अगर दशमलव लगा देंगे तो यह माइनस दस घात हट जाएगा, माइनस आठ घात हो जाएगा। तो आप बनाना चाहें तो बना सकते हैं, नहीं बनाना चाहते हैं तो आपको आंसर इतना हो सकता है। नहीं तो आप लिख सकते हैं Q बराबर क्या लिख सकते हैं, एक दशमलव जीरो आठ गुणे दस के पावर अब क्या हो जाएगा, माइनस आठ कूलाम हो जाएगा। मतलब यह हो गया कि यहाँ पे जो है दो स्थान दशमलव लगाया गया, तो एक दशमलव जीरो आठ गुणे दस के पावर क्या हो जाएगा, आठ जो है कूलाम हो जाएगा। तो पहला जो एक क्वेश्चन जो है सॉल्व हो गया कि अगर विभव संभरण से जुड़ा रहता है तो विभवांतर नियत होता है, जो विभवांतर 100 वोल्ट का प्रयोग करके सॉल्व किया गया। तो ये तीनों मान आप लोग अपने कॉपी में नोट कर लीजिए। अब दूसरा क्वेश्चन इसमें है संभरण को हटा लिया जाए, मतलब सप्लाई को हटा लिया जाए।
तो अब यहाँ लिख लेंगे बी और बी में लिखेंगे विभव संभरण हटा लिया। विभव, विभव मतलब जो वोल्टेज है, विभव को संभरण से मतलब सप्लाई से हटा लेंगे, संभरण, संभरण से हटा लिया जाए, हटा लिया, हटा लिया गया हो तो, हो तो आवेश नियत होता है। क्या नियत होता है? आवेश नियत होता है। अब इसके पहले जो हम लोग संभरण से सप्लाई हो रहा था तो विभव नियत था, अब क्या है? आवेश नियत रहता है। तो यह नियम को आप लोग याद रखे रहिएगा कि अगर विभव से सप्लाई हो रहा है तो विभव जो है क्या है? नियत है। अगर विभव से संभरण से सप्लाई से हटा लिया जाए तो क्या नियत होता है? आवेश नियत होता है। तो आवेश कितना था? तो Q बराबर आवेश जो है क्या था? तो आवेश कितना है देख लीजिए, आवेश एक दशमलव आठ गुणे दस के पावर क्या है? माइनस नौ कूलाम है। तो अब यह आवेश का यहाँ पे प्रयोग कर लेंगे, तो यहाँ लिखेंगे एक दशमलव क्या है आठ गुणे दस के पावर माइनस नौ कूलाम है। ये आवेश हो गया। अब यहाँ पे जो है सी का मान क्या था? तो सी का मान जो है एक सौ आठ जो है पिको फैरड है। अगर पिको को हटा लेंगे तो क्या होगा? एक सौ आठ गुणे दस के पावर माइनस बारह जो है फैरड हो जाएगा। तो अब यहाँ पर जो है आवेश का तो मान क्लियर हो गया, सी का भी मान क्लियर हो गया और भी का मान क्लियर नहीं है। तो अब भी का यहाँ गणना कर लेंगे। तो भी बराबर सूत्र क्या होता है? क्यू बटा क्या है? सी होता है। भी बराबर क्यू का मान क्या है? तो एक दशमलव आठ गुणे दस के पावर क्या है? माइनस नौ है, बटा हो गया। सी का मान मतलब धारिता, धारिता का मान क्या है? तो एक सौ आठ गुणे दस के पावर माइनस बारह है। यह माइनस बारह घात जब ऊपर चला जाएगा तो यह जब माइनस बारह घात जब ऊपर जाएगा तो एक दशमलव आठ गुणे दस के पावर माइनस नौ में बारह को जोड़ लेंगे, बटा हो जाएगा और नीचे लिखेंगे एक सौ आठ हो जाएगा। अब यहाँ बारह में से नौ को घटा लेंगे तो क्या बनेगा? एक दशमलव आठ गुणे दस के पावर दस के पावर क्या होगा? तीन हो जाएगा, बटा और नीचे क्या है? एक सौ आठ है। अब यहाँ पे जो है ये दस के पावर तीन का मतलब होता है एक हज़ार, और एक हज़ार से जब गुणा करेंगे तो यहाँ पे जो है दशमलव लगा हुआ है तो एक जीरो से दशमलव हट जाएगा, तो अट्ठारह में सौ का तब गुणा करेंगे तो यह हो जाएगा अट्ठारह सौ बटा। ध्यान दीजिए यहाँ पे एक हज़ार है और एक हज़ार से जब एक, एक दशमलव आठ में गुणा करेंगे तो क्या बन जाएगा? अट्ठारह सौ। अब बटा क्या हो जाएगा? एक सौ आठ हो जाएगा। अब एक सौ आठ से अट्ठारह सौ में भाग कर देंगे तो सोलह दशमलव छः सात जो है वोल्ट आ जाएगा। भाग करके आप सभी विद्यार्थी चेक कर लीजिएगा, सोलह दशमलव छः सात जो है वोल्ट आ जाएगा। तो यह जो विभवांतर की गणना हो गया। अब इसमें लिख सकते हैं यहाँ पे अतः इस स्थिति में, इस स्थिति में लिख सकते हैं क्या क्या मान आया। तो इस स्थिति में जो मान आया है, Q का मान क्या था, तो Q का मान जो था एक दशमलव आठ गुणे दस के पावर माइनस नौ कूलाम था, और C का मान जो था एक सौ आठ जो है पिको फैरड था, और V का मान जो है सोलह दशमलव सोलह दशमलव छः सात जो है वोल्ट था। यह तीन मान जो है क्लियर हो गया। तो प्रश्न नंबर आप सभी विद्यार्थी प्रश्न नंबर जो है नौ को अच्छे से समझ लिए होंगे। तो अब हम लोग सीखेंगे प्रश्न नंबर दस। तो प्रश्न नंबर दस जो है यह क्वेश्चन आईएमपी है, क्योंकि यह क्वेश्चन कई साल के परीक्षा में आ चुका है। बारह पिको फैरड का एक संधारित्र पचास वोल्ट के बैटरी से जुड़ा है। संधारित्र में कितनी स्थिर वैद्युत ऊर्जा संचित होगी? तो इस प्रश्न में दो मान दिया गया है। पहले यहाँ लिखेंगे हल, और हल लिखने के बाद से पहला मान जो दिया गया है बारह पिको फैरड, तो सी बराबर लिखेंगे बारह पिको फैरड मान दिया गया, पिको को हटा लेंगे तो सी बराबर बारह गुणे दस के पावर माइनस बारह जो है फैरड होगा। एक पिको फैरड में कितना फैरड होता है, तो दस के पावर माइनस बारह फैरड होता है। V का मान क्या है, तो V का मान जो है पचास वोल्ट है, तो V बराबर जो है पचास वोल्ट नोट कर लेंगे। ऊर्जा U बराबर जो है प्रश्नवाचक है, U का मान इसमें पूछा जा रहा है। तो U का सूत्र क्या होता है, तो U बराबर होता है एक बटा दो सी भी का स्क्वायर होता है। यह सूत्र का निगमन अभ्यास में कराया जा चुका है। तो U बराबर एक बटा दो सी भी का वर्ग होता है, तो U बराबर एक बटा दो सी का मान, तो सी का मान क्या है, छः गुणे दस के पावर माइनस बारह है, और भी का वर्ग है तो भी का मान पचास है, तो पचास गुणे पचास लिख लीजिए, क्योंकि यहाँ पावर दो है तो दो बार गुणा कर लीजिए। अब दो से जो है छः को काट देंगे, कितने बार में गया, तीन बार में, तो u बराबर क्या हो गया, तीन गुणे दस के पावर माइनस बारह हो गया गुणे पचास में जब पचास का गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, पच्चीस सौ हो जाएगा। पच्चीस सौ में तीन का जब गुणा करेंगे तो पच्चीस सौ में जब तीन का गुणा कर लेंगे, थोड़ा सा यहाँ ध्यान दीजिएगा, यह आप जो है सी का मान छः नहीं है, सी का मान जो है बारह है, सी का मान जो बारह दिया गया, बारह को दो से काटेंगे तो यह छः बनेगा। अब यहाँ छः से गुणा करेंगे, छः में जब पच्चीस सौ का गुणा कर लेंगे तो यह हो जाएगा पंद्रह हज़ार हो जाएगा, गुणे दस के पावर माइनस बारह है। तो यह जो मान थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, सी का मान बारह पिको फैरड दिया गया है।
तो यहाँ बारह पिको फैरेड रख लीजिएगा और दो से छः को बारह को काटेंगे छः बार में, छः में पच्चीस सौ का गुणा करेंगे पंद्रह हज़ार। अब यहाँ से जो है तीन स्थान, एक दो तीन चार, चार स्थान अगर इसमें दशमलव लगा देते हैं तो क्या बनेगा, एक दशमलव पाँच गुणे दस के पावर, और ये माइनस बारह है तो अब क्या बन जाएगा, माइनस आठ हो जाएगा, और यहाँ का लिख देंगे जूल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ दशमलव एक दो तीन चार, इसमें चार मतलब चार में से जब बारह को घटा देंगे तो माइनस आठ घात हो जाएगा। अभी आ गया आपका जूल। तो यू का मान कितना आ गया, एक दशमलव पाँच गुणे दस के पावर माइनस आठ जूल आ गया। तो समझ में आ गया होगा प्रश्न नंबर दस। तो अब सीखेंगे प्रश्न नंबर ग्यारह। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह है 200 वोल्ट संभरण, संभरण का मतलब सप्लाई, तो 200 वोल्ट सप्लाई से एक 600 पिकोफैराड के संधारित को आवेशित किया जाता है, फिर इसको संभरण से वियोजित कर देते हैं, मतलब इसका सप्लाई को बंद कर दिया जाता है, तथा एक अन्य 600 पिकोफैराड वाले अनावेशित संधारित से जोड़ देते हैं। इस प्रक्रिया में कितनी ऊर्जा का ह्रास होता है? तो इसमें ऊर्जा ह्रास की गणना करना है, और यहाँ जो मान दिया गया सी वन का मान और सी टू का मान, दोनों का मान जो है 600, यहाँ पर 600 भी सी वन का मान है और यहाँ पर भी 600 जो है सी टू का मान है। और पहला जो विभवांतर we one जो है 200 वोल्ट है, और दूसरा जो विभवांतर होगा यहाँ संभरण से जब वियोजित कर देते हैं तो विभवांतर क्या होता है, शून्य हो जाता है। तो अब यहाँ पे लिखेंगे पहले V one, V one, V one कितना है, तो we one जो है नोट कर लेंगे 200 वोल्ट है, 200 वोल्ट, पहला मान क्लियर हो गया। अब सी वन कितना है, तो सी वन बराबर 600 पिको फैरड है। पिको को हटा देंगे तो क्या बनेगा, सी वन बराबर 600, पिको में कितना घात होता है, 10 के पावर माइनस बारह फैरड। और एक पिको फैरड कितने फैरड के बराबर होता है, 10 के पावर माइनस बारह फैरड के क्या है, बराबर होता है। तो सी वन हो गया। अब यहाँ we one we to लिखेंगे, we to क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि संभरण से क्या कर दिया गया, वियोजित कर देते हैं, तो we to का मान जीरो हो जाएगा। और सी टू बराबर क्या है, तो छः सौ, छः सौ पिको फैरड है। फिर सी टू बराबर लिख देंगे छः सौ, पिको को हटा देंगे तो क्या बनेगा, छः सौ गुणे दस के पावर माइनस बारह फैरड हो जाएगा। ऊर्जा ह्रास की गणना करना है, तो ऊर्जा ह्रास को किससे प्रदर्शित करते हैं, तो यू से प्रदर्शित करते हैं। यू बराबर जो है प्रश्नवाचक हो गया। अब ऊर्जा ह्रास का सूत्र क्या होता है, तो आप सभी विद्यार्थी ऊर्जा ह्रास का सूत्र जानते होंगे, यदि नहीं जानते हैं तो सूत्र को याद रखिएगा। ऊर्जा ह्रास का सूत्र होता है यू बराबर होता है एक बटा दो सी वन सी टू बटा C one plus C two कोष्टक में क्या होता है, V one minus V two का वर्ग। यह सूत्र का निगमन अभ्यास में बताया जा चुका है, तो इस सूत्र को आप लोग याद रखिएगा, ये ऊर्जा ह्रास का यह सूत्र है। तो अब इसमें मान को रख देंगे, अब मान भरेंगे तो क्या होगा, u बराबर एक बटा दो, सी वन का मान क्या है, तो सी वन का मान छः सौ, छः सौ गुणे दस के पावर माइनस बारह, सी टू का मान भी है छः सौ गुणे दस के पावर माइनस बारह, और बटा क्या हो जाएगा, बटा। अब सी वन का मान पुनः रखेंगे तो सी वन का मान क्या है, छः सौ गुणे दस के पावर माइनस बारह प्लस छः सौ गुणे दस के पावर माइनस बारह, कोष्टक में नोट कर लेंगे। We one, we one कितना है, तो we one जो है दो सौ माइनस जीरो का वर्ग है, यह we one हो गया और यह जो है we to का मान है। अगला लाइन लिखेंगे u बराबर होगा एक बटा दो, यहाँ नोट कर लेंगे, गुणे हो जाएगा छः में जब छः का गुणा करेंगे तो छत्तीस, दो जीरो, दो जीरो मिल करके चार जीरो, मतलब छत्तीस एक दो तीन चार, छत्तीस लाख हो जाएगा, गुणे दस के पावर माइनस बारह, दस के पावर माइनस बारह, और दो सौ में से जब जीरो घटा देंगे तो क्या होगा, दो सौ का वर्ग हो जाएगा, बटा बटा हो गया। और यहाँ जो है छः गुणे छः सौ गुणे दस के पावर माइनस बारह, छः सौ गुणे दस के पावर माइनस बारह, तो यहाँ जोड़ करना है तो छः सौ और छः सौ मिलकर के कितना हो जाएगा, बारह सौ हो जाएगा। तो यह बारह सौ हो गया और दस के पावर क्या होगा, माइनस बारह होगा, क्योंकि जब यहाँ का जो जोड़ में जब देखेंगे घात बराबर होता है तो घात सेम सेम है तो घात को नीचे नोट कर लेते हैं, इसको जोड़ते नहीं है। दस के पावर माइनस बारह, दस के पावर माइनस बारह, दस के पावर माइनस बारह को नोट कर लेंगे और छः सौ छः सौ मिल करके क्या हुआ, बारह सौ हो गया। अब यह दस के पावर बारह से दस के पावर बारह कट गया, जीरो से जीरो खत्म, जीरो से जीरो खत्म हो जाएगा, और बारह से जो है छत्तीस काट देंगे तो बारह तिहाई क्या हो जाएगा, छत्तीस तीन सौ हो गया, यह तीन सौ हो जाएगा। अब यहाँ पे है दो सौ से अगर दो से तीन सौ को काट दें तो कितने आ जाएगा, डेढ़ सौ आ जाएगा। तो यहाँ काटना चाहें तो यहीं काट दीजिए, कितने बार में जाएगा, डेढ़ सौ हो गया। तो अब क्या हो जाएगा, एक सौ पचास गुणे दस के पावर माइनस बारह, और यहाँ दो सौ का वर्ग कितना होता है, तो दो सौ का वर्ग जो होगा चालीस हज़ार हो जाएगा। दो का वर्ग चार होता है, दो जीरो है तो चार जीरो हो जाएगा। अब यहाँ पे, अब यहाँ डेढ़ सौ में जब चालीस लाख, चालीस लाख में, चालीस हज़ार में गुणा कर लेंगे, चालीस हज़ार है, और तो यू बराबर हो जाएगा साठ लाख, साठ लाख हो जाएगा।
गुणा आप लोग कर लीजिएगा दस के पावर माइनस बारह। अब यहाँ जब चालीस हज़ार में जब डेढ़ सौ को गुणा किया तो कितना आ गया, साठ लाख आ गया। इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख हो गया। एक दो तीन चार पाँच छः, छः जीरो को कम कर लेंगे तो क्या बन जाएगा, यू बराबर हो जाएगा छः गुणे दस के पावर माइनस बारह है तो क्या बनेगा, माइनस छः हो जाएगा। और यहाँ क्या लिखेंगे, जूल लिखेंगे। तो आप सभी विद्यार्थी समझ लिए होंगे कैसे इसको सॉल्व किया गया। नहीं समझ में आया होगा तो इस वीडियो को एक बार और देखिएगा, जिससे आपको पूरा समझ में आ जाएगा। तो आज का पढ़ाई कैसा था आप सभी विद्यार्थी ज़रूर कमेंट कीजिए। यदि मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो आज जो है अभ्यास दो का सभी प्रश्न को बताया जा चुका, चैप्टर समाप्त हो गया। अब कल जो है अगला चैप्टर वैद्युत धारा का थ्योरी वाले के बारे में बताया जाएगा। तो कल से जो है तीसरा अभ्यास को चालू किया जाएगा। तो आज इतना ही, तो कल मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।